तो मेरे सभी भाइयों को राम राम जी, कैसे हो सारे? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। सबसे पहले जिन राम राम लिख दो, जब जब आप लोग राम राम लिखते हो बहुत ही अच्छा लगता है, एकदम दिल से कनेक्टेड फील होता है। एंड uh, भाई देखो गाइस, आज की जो वीडियो है भाई वो uh, मतलब एक बहुत बड़ा मिथ है, वो क्लियर करने वाला हूँ मैं। सबसे पहले आपको देखो एक छोटी सी चीज़ बोलता हूँ भाई, अब जो ये चैनल है मोस्टली इसमें आपको मॉडिफिकेशन की वीडियोस नहीं देखने को मिल रही होंगी, क्योंकि वो मैंने शिफ्ट कर दिया अपने हर्ष चौहान चैनल पे, जिसमें मैं डेली व्लॉगिंग करता हूँ। तो आप लोग जो है उस चैनल को भी जाके सब्सक्राइब कर लीजिए, मेक श्योर उसी पे आप स्विफ्ट की वीडियो आएंगी। मोस्टली नई गाड़ी का जो मेरा अनाउंसमेंट है वो भी उसी पे होने वाला है। तो हर्ष चौहान वाला जो चैनल उसका लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ पे जाके जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि उस पर डेली दस बजे वीडियो आई जाती है। एंड आप लोग अगर मॉडिफिकेशन के शौकीन है तो वो आपको ज़्यादा पसंद आएगी। खैर गाइस देखो, आज बात हो रही है गाड़ी की सेफ्टी पे, तो मैं आपसे एक छोटा सा डाउट पूछना चाहूँगा, जो भी मेरा भाई सही आंसर देगा इस चीज़ का, तो उसके जो है नेक्स्ट वीडियो में हम लोग नाम लेंगे कि भाई ने सही आंसर दिया है। वर्ल्ड की ऐसी इकलौती कार कौन सी है जो आज तक सबसे सेफेस्ट कार मानी गई है एंड जिसमें जीरो कैजुअलिटी हुई है, एक भी एक्सीडेंट नहीं हुआ, मतलब एक्सीडेंट हुए होंगे, कैजुअलिटीज नहीं हुई। कमेंट सेक्शन लिख के बताइएगा अगर आपको पता है वो कौन सी गाड़ी है। uh, दूसरी चीज गाइज देखो, वेल गाइज दूसरी चीज देखो, मारुति को बदनाम कर रखा है, एकदम सही कर रखा है, क्योंकि सेफ्टी की तरफ वो लोग बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहे। बट एक अनाउंसमेंट ये भी है मारुति की तरफ से अब कि वो जो है नई एक ऐसी गाड़ी बनाने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा सेफ्टी के साथ आएगी एंड टोयोटा के साथ कोलैबोरेशन में है। तो ऑब्वियस सी बात है कि टोयोटा मारुति का दिमाग लग रहा है उसके पीछे, एंड वो लोग जो हैं एक ऐसी गाड़ी लेके आने वाले हैं जो सेफ होगी। एंड इंडिया में एक ऐसा ठप्पा हट जाएगा मारुति की तरफ से ऊपर से कि भाई टीन का डब्बा जो बोलते हैं वो चीज़ हट जाएगी। इसमें आप सभी का सहयोग भी बहुत ज़्यादा रहा है, आप लोगों के सपोर्ट की वजह से हुआ है, क्योंकि ब्रांड इमेज मारुति ने अपनी ऐसे सुधारी है कि इतने सब लोगों ने बोला कि टीन का डब्बा बना रहे हो, ये बना रहे हो, वो बना रहे हो, तो मारुति को फाइनली भाई एक बोलते हैं ना सर पे जू रहेंगी, तो वो उनके हुआ है। एंड उसके बाद जो है फाइनली उन्होंने डिसाइड कर लिया कि भाई this is the high time we should consider making a safe car. तो अब जो है वो लोग एक सेफ कार बनाने की तरफ निकल पड़े एंड नेक्स्ट जो उनके प्रोडक्ट्स आएंगे वो सेफ्टी की तरफ ज़्यादा इंक्लाइंड रहेंगे। अभी तक देखो मैं बात करूं, हम लोग भी थोड़े से खराब हैं इस चीज़ में, क्योंकि ब्रेजा जो है भाई वो फोर स्टार सेफ्टी वाली कार है, बट उसको फिर भी टीन can बोला जाता है, टीन का डब्बा बोला जाता है ना। ऐसी बहुत सारी गाड़ियां हैं जो फोर स्टार होने के बावजूद भी उनको इज्जत दी जाती है। तो देखो जो गलत है वो गलत रखिए। मारुति सुजुकी का मतलब ये नहीं है कि गाड़ी ही गंदी है, कुछ तो अच्छा ही मारुति में भी होंगी, इंजन्स अच्छे हैं उनके, आफ्टर सेल सर्विसेज अच्छी हैं, सर्विसिंग भी कई लोग बोलते हैं सस्ती लगती है उनको, तो कुछ चीज़ अच्छी होगी। यार गाइस आज मैं एक बहुत बड़ा मिथ क्लियर करने वाला हूँ, क्योंकि कई सारे यूट्यूबर्स हैं, नाम नहीं लूंगा, नाम लेता हूँ then फिर मेरे पे ही बात आ जाती है। कई सारे यूट्यूबर्स हैं, उनने सेफ्टी का मतलब क्या बना रखा है कि जितनी ज़्यादा भारी गाड़ी होगी, मतलब कितना वेट अगर गाड़ी में होगा, हैवी गाड़ी होगी, तो भाई वो गाड़ी उतनी ज़्यादा सेफ होगी। दूर है की बात क्यों, मेरी वीडियो के नीचे कमेंट आ जाते हैं कि अरे इतनी तेज गाड़ी मत चला, तेरी गाड़ी उड़ने लग जाएगी क्योंकि इतनी हल्की है। तो गाइज आपको पता होगा इंडिया की safest car is X U V seven double O, Mahindra X U V seven double O is the safest car. And उसके जो हेड है, मैं आपको पूरी न्यूज़ बताता हूँ, स्क्रीन पे भी चल रहे होंगे, जिनने जो सी are N D team पीछे लगी थी, जिनने उनको करा था। तो अब जो है आपको बताता हूँ मैं। सो गाइज ये बोलते हैं you need to reduce vehicle weight to achieve five star safety. This is the official statement from Mahindra. तो मेरे उन भाइयों के मुंह पे सबसे बड़ा आंसर ये है जो सोचते हैं कि भारी गाड़ी का मतलब है कि गाड़ी सेफ होगी। याद रहे महिंद्रा स्कॉर्पियो बहुत हैवी गाड़ी है, बट वो जीरो स्टार लेके आई। एंड यही चीज महिंद्रा अपनी एक और गाड़ी में जो X U V seven double O है वो फाइव स्टार लेके इंडिया की सेफेस्ट कार बनी है। तो उसके पीछे मैं बताता हूँ क्या है। तो गाइस इनके जो हेड हैं, मतलब मैनी पीपल, वो बोलते हैं many people believe that safe safe cars have to be heavier. However, dismissing the misconception, R Velusamy, chief of global product development, Mahindra said at the twenty twenty-one Light uh, Weighting Conference organized by sister publication Autocar Professional, once you decide to achieve five star safety, there is no option but to reduce vehicle uh, weight. तो यहाँ पे ये बताते हैं कि around one hundred ten kilo of the X U V seven double O's weight was reduced during development, which among other reasons allowed it to achieve a five star rating in global N CAP crash test. तो ये one of the major reason था एक सौ दस किलो वेट कम करना X U V seven double O में से, जिसकी वजह से जो है गाड़ी को फाइव स्टार रेटिंग मिली है। तो आप लोग ये मिसकंसेप्शन था, ये प्लीज दिमाग से हटा दीजिए कि हल्की गाड़ियां जो हैं वो सेफर नहीं होती। अब मैं आपको बताता हूँ ये क्या बताते हैं। Mahindra X U V seven double O has a five star rating from global N CAP. Mahindra shaved off one hundred ten kilo of X U V seven double O's weight using aluminium and high tensile steel tensile steel key to reducing weight, ये सब था। तो अब ये बताते हैं कि हमने भाई कैसे करा है। तो इनने जो है सबसे पहले इनोवेटिव डिजाइन यूज करा था, use of high tensile steel use करा था, प्लास्टिक कंपोजिट यूज करे थे, और टेल गेट इन लोगों ने, हम लोगों ने कई बार बताया था कि टेल गेट जो है वो प्लास्टिक का है। तो उसमें ये लोग बोलते हैं कि हमने पंद्रह से बीस किलो जो है टेल गेट को ही फाइबर बनाने का आ, मतलब टेल गेट को फाइबर हमने दिया, प्लास्टिक दिया, उसी से पंद्रह से बीस किलो जो है इससे वेट कम हो गया था। ये one of the major aspect है गाड़ी के ग्लोबल एनकैप में five star crash test score करने का। उसके बाद ये बोलते हैं when it comes to reducing weight in automobiles and thereby enhancing efficiencies, aluminium is being considered as one of the key new materials, but aluminium also increases cost. Velusamy mentioned that high tensile steel, advanced high tensile steel, ultra high steel and boron steel can also be used in uh, different parts of the vehicle. You need a lot of focus on B I W mass. He added B I W or body in weight for reference is the vehicle's frame, uh, various extra various exterior body panels, interior trim, powertrains and the running gear. तो इतनी सारी चीजें हैं जो वो बताते हैं कि भाई गाड़ी जो है वो आ, मतलब ये डजेंट मीन्स कि गाड़ी भारी होगी तो वो सेफ होगी, डजेंट मीन्स कि गाड़ी में इतना वजन होगा तो सेफ होगा।
Keeping weight lower is the key to achieve five star safety rating and thus it makes your car a safer car. तो ये मैं नहीं बोल रहा कि मारुति जो है वो उनकी हल्की गाड़ियां हैं तो वो सारे सेफ हैं। मारुति को और एस्पेक्ट्स में वर्क करना पड़ेगा कि उनका जो प्लेटफॉर्म है वो उनको चेंज करना पड़ेगा। वेट वाला मिथ प्लीज दिमाग से हटा दीजिएगा। छोटी सी एक वीडियो थी आप लोगों को थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देने के लिए, आप लोगों को बताने के लिए कि भैया हायर वेट डजेंट मीन्स कि आपकी गाड़ी जो है वो सेफ है। गाड़ी में बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं। एक छोटा सा जो आइसोफिक्स जो अपना सीट बेल्ट रिमाइंडर होता है वो अगर नहीं होगा आपकी गाड़ी में तो उससे जो है एक स्टार रेटिंग हट जाएगी आपकी गाड़ी की। सोच सकते हो सीट बेल्ट रिमाइंडर से। तो ये सारी चीजें जो हैं ये बहुत ज्यादा डिपेंड करती हैं आपकी गाड़ी की सेफ्टी में। तो मिसकंसेप्शन हटाइए, मैं मारुति का सपोर्ट नहीं दे रहा, बट then जो सच है वो सच है कि weight doesn't means your car is safer. तो भैया आज की वीडियो तो इतना ही था, मिलेंगे एक और ऐसी वीडियो में, तब तक के बाय बाय और धन्यवाद।
Well guys, this is the X U V seven double O का crash test and इसमें जो है मैंने पूरी वीडियो में आपको बताया कि कैसे जो गाड़ी है वो इंडिया की सेफेस्ट कार बन जाती है। दो एयरबैग्स में जो है गाड़ी ने स्कोर करा है एंड uh, छः एयरबैग्स तक जो है इस गाड़ी में ऑफर करे जाते हैं आपको। No doubt this is the safest car of India and five star rating जो है गाड़ी ने स्कोर करी है। और हेड जो है आके वो बताते वेलु स्वामी जी कि अगर गाड़ी भारी है उसका मतलब ये नहीं कि गाड़ी जो है सेफ़ होगी, हल्की गाड़ी भी सेफ़ हो सकती है, भारी गाड़ी भी सेफ़ हो सकती है। तो कृपया मारुति के पीछे पड़ने की बजाय थोड़े से लॉजिकल फैक्ट भी आप लोग जान लीजिए। आज की वीडियो ने आपको बता ही दिया होगा कि गाड़ी का भारी होना doesn't makes any sense and अगर वो सेफ़ होगी तो वो हल्के में भी सेफ़ हो सकती है। कंपनी ने जो है एक सौ दस किलो वजन कम करा था। गाड़ी का जो फाइनल मॉडल आया था यानी कि प्रोडक्शन रेडी मॉडल आया था वो एक सौ दस किलो भारी था, बट कंपनी ने उसको लेस करा, उससे जो है फ्यूल इकोनॉमी भी बढ़ी है कई हद तक एंड गाड़ी की जो सेफ्टी है वो भी बढ़ी है। तो इसी के साथ आज की वीडियो में मेरे को आपको बस एक कंसेप्ट समझाना था एंड कई सारे मेरे भाई लोग हैं उनको भ्रम है कि जो गाड़ी कितनी भारी होगी या हल्की होगी उन सब से जो है सेफ्टी डिसाइड हो जाती है। तो भैया अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर दीजिएगा और अगर इस वीडियो में कोई भी मैंने गलत बात बोली हो या जो बात मुझे नहीं पता होगा तो वो भी मुझे नीचे लिख के बताइएगा। चलिए मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय और धन्यवाद।